अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज जो हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो एक और जॉनरा है लिटरेचर का जिसका नाम है कॉमिक्स। और कॉमिक्स एक बहुत ही मॉडर्न टाइप है लिटरेचर की। सो हम ये देखेंगे कि कॉमिक्स को स्कूल में पढ़ाने के, क्लासरूम में लाने के क्या बेनिफिट्स हैं और उन बेनिफिट्स से टीचर कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कॉमिक किस चीज़ को सबसे पहले सपोर्ट करती है। अब बच्चे कॉमिक्स से बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं और उनकी रीडिंग कैपेबिलिटीज़ कॉमिक्स के थ्रू बहुत ही बेहतर हो सकती हैं। तो कैसे हो सकती हैं, इसको हम चेकआउट करते हैं। कॉमिक्स एक नरेटिव फॉर्म है जो बच्चों की अपनी सोच, उनकी अपनी लैंग्वेज से मिलती जुलती होती है और उसमें कोई स्पेशल लैंग्वेज या एक सोफिस्टिकेटेड लैंग्वेज इस्तेमाल नहीं की जाती। सो जो बिगिनर लैंग्वेज को पढ़ना सीख रहे होते हैं उनके लिए कॉमिक्स को पढ़ना बहुत फ़ायदेमंद होता है। कॉमिक्स में क्योंकि बहुत सी पिक्चर्स होती हैं और सेंटेंसेस और जुमले बहुत कम होते हैं, इसलिए जो आपके बिगिनर रीडर होता है उसके लिए कहाँ से स्टोरी शुरू हुई है, उसका जो है प्लॉट क्या है, उसका थीम क्या है, उसका मिडल पॉइंट क्या है, उसका एंड क्या है, इस सब चीज़ों को समझने के लिए कॉमिक जो है बच्चों को वो सपोर्ट करती है। अब टेक्स्ट कम होने की वजह से बच्चों को टेक्स्ट में जो मौजूद सेंटेंसेस हैं उन्हें डिकोड नहीं करने पड़ते, मुश्किल वर्ड्स हैं उनके मीनिंग फाइंड आउट नहीं करने पड़ते। सो जो टेक्स्ट के अंदर इमेजेस होते हैं बुनियादी तौर पे वो स्टूडेंट्स को और बच्चों को एक कंटेक्सचुअल क्लूज़ देते हैं जिससे बच्चे समझ जाते हैं कि एक्चुअली क्या एक्शन हो रहा है और जो ये कैरेक्टर है ये क्या सोच रहा है, ये क्या सोच रहा होगा या इसके दिमाग में क्या चल रहा है या क्या डायलॉग बिटवीन द कैरेक्टर्स जो हैं वो चल रहे हैं। कॉमिक बुक बुनियादी तौर पे बच्चों को uh, एक अपॉर्चुनिटी देती है पिक्चर्स के थ्रू कि बच्चे टेक्स्ट के मीनिंग को समझ सकें और उनकी जो है अर्ली रीडिंग स्किल्स जो हैं वो पॉलिश हो सकें। कॉमिक स्पेशली मोटिवेट करती है उस रीडर को जो रिलक्टेंट होता है और वो रीडिंग में इतनी जल्दी नहीं आ रहा होता। तो हमारे अर्ली रीडर्स जो रिलक्टेंट होते हैं रीडिंग में, कॉमिक उनके लिए एक बहुत अच्छी चॉइस हो सकती है। और कॉमिक का जो फॉर्मेट होता है वो एक ऐसा फॉर्मेट होता है जो बच्चों की चॉइस, उनके आइडियाज़, उनके इंटरेस्ट से रिलेट कर रहा होता है और it is easy to take it up. दूसरी चीज़ ये कि जो कुछ उसके अंदर चल रहा होता है बच्चे उन चीज़ों को अपनी फीलिंग से, अपने आइडियाज़ से और जो लिटरेचर वो टीवी के ऊपर देख रहे होते हैं उसे वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सो कॉमिक बुनियादी तौर पे पिक्चर्स और टेक्स्ट दोनों का नाम है, पर टेक्स्ट उसके अंदर बहुत ही कम होता है। पिक्चर्स की अरेंजमेंट इस तरीके से होती है कि आ, वो ना सिर्फ टेक्स्ट को डिफ़ाइन करती हैं बल्कि कुछ इतनी इंटरेस्टिंग चीज़ें भी बताती हैं जो टेक्स्ट नहीं बता सकता। तो पिक्चर खुद इटसेल्फ एक बोलती हुई एक कहानी होती है और उसके अंदर एक इंटरेस्टिंग मैसेज छुपा हुआ होता है। जैसे कि हमारे पास एक कॉमिक है, हम इसमें देखते हैं कि इसके अंदर क्या इंटरेस्टिंग चीज़ है। It's a very famous web comic और ये है नॉन एज पेनी आर्केड और आप देख रहे हैं कि दो फ्रेंड्स इसके अंदर हैं पहले सीन के अंदर। uh, पहला फ्रेंड जो है वो बीमार है और बीमारी की हालत में वो बिस्तर पे पड़ा हुआ है और वो बता रहा है कि the doctor say I will be fine once they hook my DSL, यानी उसका इंटरनेट ख़राब है, उसका डीएसएल ख़राब है, जैसे ही उसका डीएसएल ठीक होगा डॉक्टर्स ने उसे कहा है कि तुम भी बिल्कुल ठीक हो जाओगे। और दूसरा फ्रेंड कह रहा है उसे कि हम dial up com be hard on a man, dial up com को इस्तेमाल करना ज़रा लड़कों के लिए मुश्किल काम है, तो जैसे ही तुम्हारा डीएसएल ठीक होगा प्रॉबेबली तुम ठीक हो जाओगे। तो इन द मीन वाइल वो उसके लिए एक इंटरेस्टिंग चीज़ लेके आया है जिसको वो कहता है कि तुम इन द मीन वाइल इसे इंजॉय करो। और पहला कैरेक्टर वो सरप्राइज्ड कि ये क्या चीज़ है, तो वो हैरानगी से पूछता है बुक, और दूसरा कैरेक्टर उसे कहता है that's what they call it. और नीचे दोनों सीन में कोई भी डायलॉग नहीं, but you can simply see कि हाउ इम्पॉर्टेंटली और how creatively it is actually defined in a picture कि बच्चे कितने बुक से अनअवेयर हैं और वो बुक को छू के देखता है कि आप करेगी क्या, is it going to react like a digital mobile phone, it is going to react like any other digital device, who knows. Now second cheese, comics के थ्रू बच्चे जो हैं वो राइटिंग स्किल्स भी सीखते हैं। कैसे? बहुत से स्टूडेंट जो हैं uh, उनकी फ्लुएंसी जो है राइटिंग के अंदर वो इतनी अच्छी नहीं होती। जब हम उन्हें राइटअप के लिए क्रिएटिव स्टोरीज देते हैं या एसेज देते हैं तो बच्चे सबसे पहले ये कहते हैं मैं क्या लिखूँ, मेरे जहन में कोई भी आइडिया नहीं आ रहा, और उनके लिए कोई भी आइडिया अपने ब्रेन में लाना, दिमाग में लाना मुश्किल हो जाता है। कई दफ़ा बच्चे आपसे ये कहते हैं कि मेरे दिमाग में इमेजेस हैं, विजुअल्स हैं, क्या मैं इसको ड्रॉ कर लूँ और ड्रॉ करके उसके साथ लिखूँ? It is a very very good idea. So beginner writing के लिए आप जब कॉमिक्स पढ़ाते हैं और कॉमिक्स बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाते हैं तो बच्चे देखते हैं कि इमेजेस के साथ किस तरीके से डायलॉग्स इंटरवीव हुए हुए हैं और उनके लिए समझना आसान हो जाता है, लॉजिकल कंक्लूजन निकालना आसान हो जाता है, कहानी का सीक्वेंस समझना आसान हो जाता है कि क्या फ़्लो होना चाहिए। सो um, so अगर बच्चे आपसे ये कहते हैं कि they want to draw and write as well, give them opportunity. It is the best way to in fact start writing. So specially उन बच्चों के लिए जो किसी भी तरीके से बग़ैर विजुअलाइजेशन के और पिक्चराइजेशन के राइटिंग की तरफ ना आ रहे हों, उनके लिए it is a very very good foundation. Student transfer specific element directly into text only writing. जो डायलॉग बबल्स बने होते हैं कॉमिक के अंदर, स्टूडेंट को पता होता है कि मैंने टेक्स्ट इसके अंदर लिखना है और क्या टेक्स्ट लिखना है और कौन सा टेक्स्ट होगा वो मेरा इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर होगा। और हम स्टूडेंट्स के बनाए हुए कॉमिक्स को जो है पब्लिश भी कर सकते हैं, उनके वेब कॉमिक्स भी बना सकते हैं, उनके फ्रेंड पेरेंट्स से भी शेयर कर सकते हैं, स्कूल के न्यूज़ लेटर में भी डाल सकते हैं। कॉमिक के और क्या बेनिफिट हैं? सबसे इंपॉर्टेंट बेनिफिट जो हमें नज़र आता है उसकी विजुअल रिप्रेजेंटेशन है नॉलेज की। आप उसको विजुअली देख के एक्चुअली बहुत लार्जर सीन समझ जाते हो। कॉमिक में क्योंकि विजुअल ग्राफिक है और उसके अंदर इंफॉर्मेशन है तो उसको याद रखना आसान है। आ, उसमें आपकी थिंकिंग, आपका क्रिएटिंग, राइटिंग, तमाम प्रोसेस जो हैं कॉमिक के अंदर इंगेज हो जाता है। सो, आपकी राइटिंग डायलॉग्स के लिए बेहतरीन पॉइंट है कि हम कॉमिक से शुरू करें। स्टूडेंट जिनकी इंटरेस्ट लो होता है राइटिंग में या रीडिंग में, कॉमिक्स को पढ़ने से वो इंटरेस्ट जो है इन्हेंस हो सकता है और उनकी जो ऑर्गेनाइजेशनल स्किल है स्टोरी की वो बेहतर हो सकती हैं और उनके अंदर आ, ये ख्वाहिश पैदा हो सकती है कि वो मज़ीद स्टोरीज़ पढ़ें और उनकी जो थिंकिंग प्रोसेस है, उनका क्रिएटिंग राइटिंग प्रोसेस है वो और इनरिच हो जाता है और उनकी सीक्वेंसिंग समझना स्टोरी में बेहतर हो जाती है।